Good morning to all students. जैसे कि आप लोगों के यू टी टू के एग्ज़ाम्स ख़त्म हो चुके हैं, अब हम लास्ट अपना S A two final year के जो एग्ज़ाम्स हैं या कहते हैं उसकी प्रिपरेशन करेंगे। तो सबसे पहले आप जान लें या कहते हैं आपको पता होना चाहिए आपके एस ए टू में जो सिलेबस है वो कितने आ रहे हैं। Chapter eleven air and water, chapter twelve weather and season, chapter thirteen our earth and its neighbours and chapter fourteen our environment. और आज हम chapter eleven air and water करेंगे, ठीक है। सो एयर एंड वाटर में हम ऑब्वियसली एयर हवा, वायु और वाटर जल के बारे में, पानी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और वी ऑलरेडी नो, हम कुछ चीज़ें जानते हैं जैसे लिविंग थिंग्स क्या होती हैं, लिविंग थिंग्स को एयर एंड वाटर की नीड होती है, कंपोनेंट्स क्या होते हैं, एयर की फॉर्म क्या होती है, एयर के यूज़ क्या होते हैं, हम सांस लेने में, ब्रीदिंग करने में एयर का यूज़ करते हैं, ठीक है। सोर्स क्या होते हैं और यूजेस क्या होते हैं वाटर के सोर्सेज, यानी कि जहाँ से हमें कोई चीज़ मिल रही है, यानी कि हमें वाटर कहाँ से मिल रहा है, यूज़ क्या कर रहे हैं हम वाटर का, ठीक है। And how to keep air and water clean, और कैसे हम अपनी एयर को और वाटर को क्लीन रख सकते हैं, ठीक है। और इसमें हम यही पढ़ेंगे यूजेस क्या हैं एयर के, सोर्सेज क्या हैं वाटर के, और uses and conservation. So air, we can not see air but we can feel it when it moves. हम हवा को देख तो नहीं सकते हैं, लेकिन जब वो मूव करती है, आगे बढ़ती है, चलती है, तो हम उसे फील कर सकते हैं, हम हवा को फील कर सकते हैं, एयर को देख नहीं सकते। मूविंग एयर जो होती है वो ब्रीज़ कहलाती है, सॉरी विंड कहलाती है। जब हवा मूव कर रही होती है, चल रही होती है, तो उसको ब्रीज़, विंड कहते हैं। When wind moves gently it called breeze. जब जो विंड है हमारी वो जेंटली अच्छे से स्लोली स्लोली हल्के से मूव करती है, जो हमें अच्छी लगती है, दैट इज़ कॉल्ड ब्रीज। लेकिन जब विंड बहुत स्ट्रांगली मूव करती है या ब्लो करती है, बहुत तेज़ी से बहना शुरू करती है, चलना शुरू करती है, तो वो उसके साथ रेन भी होती है, थंडर भी होता है, तूफान एंड ऑल, तो वो क्या कहलाता है, स्टॉर्म कहलाता है। आंधी, आंधी आ जाना, जब हवा बहुत तेज़ चलती है, लाइक आंधी आ जाना, तो वो क्या होता है, एक तरह से तूफान आ जाना, स्टॉर्म। और स्टॉर्म्स क्या होते हैं, storms are harmful and can uproot trees and damage buildings. तो कभी-कभी जो स्टॉर्म होता है, जो हमारी विंड्स होती हैं, वो इतनी स्ट्रॉन्ग होती हैं कि वो ट्री को भी उखाड़ देती हैं और कुछ वीक बिल्डिंग्स होती हैं उनको भी वो गिरा देती हैं। अब आता है what does air contain. Air में क्या क्या होता है? Air is a mixture of gases, different gases. Air जो है वो डिफरेंट गैसेस का मिक्सचर भी है और उसमें कुछ वाटर वेपर भी होती है, डस्ट पार्टिकल्स भी होते हैं। Sometimes air also contain smoke and germs. और स्मोक भी होता है, धुआँ भी होता है। भाई हम सब लोग व्हीकल्स यूज़ करते हैं, कार यूज़ करते हैं, मोटरसाइकिल, बाइक्स, ऑटो वगैरह, इन सब में क्या होता है, स्मोक होता है, तो वो एयर में जाके मिल जाता है। और जर्म्स होते हैं वो भी कहाँ होते हैं, एयर में ही मिल जाते हैं। Gases, air is a mixture of gases such as nitrogen, oxygen, carbon dioxide and other gases. हमें ब्रीदिंग में दो, दो गैसेज इंपॉर्टेंट होती हैं, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। हम कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और सॉरी ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं, ठीक है। तो जो दो इंपॉर्टेंट गैसेज हैं हमारे लिए वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड होती हैं। और जो एयर है वो बहुत सारी गैसेस का मिक्सचर होती है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और भी अदर गैसेज। ऑब्वियसली सी बात है, आगे भी यही लिखा है, all living things need oxygen to live. हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन यूज़ करते हैं, तो सब लिविंग थिंग्स को ऑक्सीजन की नीड होती है। Carbon dioxide mostly plant use करते हैं अपना फूड बनाने में, और नाइट्रोजन जो है वो इम्पोर्टेंट होती है ग्रोथ ऑफ प्लांट्स के लिए। अभी हमने कुछ चीज़ें पढ़ी थी कि एयर मिक्सचर होती है गैसेस का, smoke, germs, dust particle, water vapour, ETC, इन सब चीज़ों का। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि वाटर वेपर क्या होगा। आपकी साइड बुक में एक साइड में डायग्राम है और सबसे ऊपर देखिए water from wet clothes get into air की जो गीले कपड़े हैं वो हवा में क्या हो जाते हैं, मोस्टली सूख जाते हैं, या सनलाइट पड़ते ही वो क्या हो जाते हैं, वो सूख जाते हैं, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? Where does the water from the clothes when जो कपड़ों का पानी है वो कहाँ चला जाता है और मतलब कैसे उड़ जाता है या कपड़े जो हैं वो किस तरह से सूख जाते हैं। The heat of the sun changes the water into the water vapour. जो सन की हीट है उससे आ, क्या होता है, जैसे हम पानी गर्म करते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा कि पानी गर्म करते समय गैस से जब उसे हीट मिलती है तो ऊपर से क्या होता है, स्मोक टाइप का, धुआँ टाइप का निकलता है, तो वो क्या होती है, वाटर वेपर होती है। उसी तरह से जब कहते हैं सनलाइट पड़ती है तो जो कपड़ों का पानी होता है वो वाटर वेपर बन के एयर में मिक्स मिक्स हो जाता है। तो this vapour get mix with the air around, हमारी आसपास की जो एयर है उसमें ये मिक्स हो जाता है, इसीलिए एयर कंटेन्स वाटर वेपर, और यही जो वाटर वेपर है वो एयर में जाके मिल जाती है। फिर क्या होते हैं, डस्ट पार्टिकल। अगर हम कभी ऑब्जर्व करें आप लोग तो एक अगर अंधेरे कमरे में आप कहीं टॉर्च से लाइट क्या कहते हैं जलाएंगे तो क्या होगा, उसकी जो स्ट्रेट लाइन जाएगी लाइट की, उसमें आपको कुछ छोटे-छोटे स्मॉल पार्टिकल दिखाई देंगे, ठीक है, जो लाइट्स में या हमेशा क्या होते हैं हमारी एयर में मौजूद रहते हैं। इन्हीं को क्या कहा जाता है, डस्ट पार्टिकल्स कहा जाता है, ठीक है। Smoke and germs, when we burn something it gives out smoke. जब भी हमको जलाते हैं ऑब्वियसली सी बात है धुआं निकलता है, ठीक है, और ये धुआं व्हीकल्स का भी हो सकता है, और ये सारा धुआं जाके क्या हो जाता है, हमारी एयर में मिल जाता है। और अगर हम स्नीज़ कर रहे हैं, कफ कर रहे हैं, छींक रहे हैं, खांस रहे हैं, तो जो भी जर्म्स हैं हमारे वो कहाँ जाते हैं, एयर में जाके मिक्स हो जाते हैं। सो जो एयर होती है also contains smoke and germs, ठीक है। देखिए यहाँ पे डायग्राम भी बना हुआ है नीचे, air, nitrogen, carbon dioxide, oxygen, smoke and germs, water vapour, dust particle, यानी कि आपकी एयर में ये सारी चीज़ें मेनली कंटेन होती हैं।
नेक्स्ट है हमारा यूजेज ऑफ एयर। एयर के यूज़ क्या होते हैं, प्रयोग क्या होते हैं, ठीक है, हम उसको कैसे यूज़ करते हैं, कैसे। All living things need oxygen gas present in the air to breathe. सबसे पहले तो हम जो ऑक्सीजन गैस होती है हमारी एयर में मौजूद होती है उसका हम यूज़ करते हैं ब्रीदिंग के लिए। प्लांट्स जो होते हैं उसको अपने फूड बनाने के लिए भी कार्बन डाइऑक्साइड की नीड होती है, तो वो भी उसे एयर से मिलती है। Oxygen help in burning, burning में हेल्प करती है। बर्निंग यानी जलना। Things do not do not burns in the absence of air. अगर क्या कहते हैं चीज़ें जला जलानी है हमें या बर्न करने में, हम उसे नहीं जला सकते अगर वहाँ पे एयर की एब्सेंस है, ठीक है। एयर का वहाँ पे होना बहुत ज़रूरी है। टायर्स को भरने के लिए, बलून में फिल करने के लिए हम एयर का यूज़ करते हैं। बर्ड्स जो हैं वो एयर की हेल्प से ही उड़ पाते हैं और काइट्स उड़ाना, शिप सेल, ये सब आगे बढ़ते हैं किसकी हेल्प से, एयर की हेल्प से। विंड मिल होती है जो साइड में आप डायग्राम में देख रहे हैं, विंड मिल, वो विंड की हेल्प से ही, हवा की हेल्प से ही क्या करती है, आगे बढ़ती है, चलती है। और इसी की हेल्प से इसका वो पंप वाटर जो है वो कहते हैं वर्क करता है और उसी की थ्रू इलेक्ट्रिसिटी यानी कि जो लाइट्स है हमारी वो जनरेट की जाती है, बनाई जाती है। और air is also needed for burning. Burning के लिए भी आपको बताया ऊपर कि जो एयर है वो यूज़ की जाती है। Water, water is essential for the survival of all living things. Essential यानी कि ज़रूरी है और सर्वाइवल यानी कि जीने के लिए हमें आ, सभी के लिए क्या है, वाटर बहुत ज़रूरी है और हमें मोस्टली वाटर की नीड होती है। और around seventy one percent of the earth surface is covered with water. और हमारी जो अर्थ है उसका सेवेंटी वन परसेंट पार्ट जो है वो वाटर से कवर है, ठीक है। और कहते हैं इसी की प्रेजेंस के कारण क्या होता है, जो अर्थ है वो ब्लू दिखाई देती है और उसे ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। सोर्स ऑफ वाटर क्या होते हैं, रेन सोर्स ऑफ वाटर है जहाँ से हमें वाटर मिलता है, they are called sources of water. Rain, surface water, glaciers, underground water, ये सब सोर्सेज ऑफ वाटर कहलाते हैं। Diagram sources of water, rain, जैसे कि it is the major sources of water. Rain जो है वो सबसे मेजर सोर्स है, सबसे बड़ा सोर्स है इसका, वाटर का। सरफेस वाटर जैसे कि हमें कहाँ से मिलता है, seas, oceans, lakes, ponds, underground water wells, tube, hand pumps, ये सब अंडरग्राउंड वाटर्स हमें यहाँ से मिलता है। कुछ फ्रूट्स होते हैं जिनमें, या कुछ फूड होते हैं, फ्रूट्स होते हैं जिनमें वाटर प्रेजेंट रहता है। Milk, watermelon, cucumber, tomatoes, potato all contain water. Even our body contains large amount of water. हमारी बॉडी में भी large amount of water present रहता है।
Sources of water in different state, यानी कि जो सोर्सेज ऑफ वाटर हैं वो डिफरेंट स्टेट्स में पाए जाते हैं। वो सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं और गैस की फॉर्म में भी हो सकते हैं। सॉलिड यानी कि जैसे आप लोगों ने आइस देखा होगा, लिक्विड यानी कि पानी और वाटर, और गैस लाइक वाटर वेपर, जो वाटर होती है वो हीट करने के बाद वाटर वेपर में चेंज हो जाती है। Water in a substance, water in a substance that can be found in all three state of water जो है हमारा वो एक ऐसा सब्सटेंस है जो तीनों स्टेट्स में पाया जाता है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। अब पहले है water in liquid state. Liquid state में कौन कौन सा होता है, जैसे कि ओशन है, सीज है, रिवर्स है, लेक्स हैं, पॉन्ड्स हैं, स्ट्रीम्स, ये सारे लिक्विड वाटर सोर्सेज कहलाते हैं। The water we drink in liquid state, liquid flow, और क्या कहते हैं लिक्विड जो क्या होता है फ्लो करता है, बहता है। सॉलिड फॉर्म में ग्लेशियर्स के साइड में जो हिमा माउंटेन्स वगैरह पे मोस्टली क्या होती है, जो आइस होती है वो हमेशा जमी रहती है। तो जो आइस क्यूब होती हैं जो हमेशा सॉलिड फॉर्म में रहती हैं, इससे हम अपने घर में भी आइस क्यूब्स देखते हैं। तो जो हिली स्टेशन, हिली एरिया होते हैं, जो बहुत कोल्ड एरिया होते हैं, वहाँ पे क्या होता है हमेशा वो वाटर सॉलिड फॉर्म में वहाँ पे पाया जाता है। गैसियस स्टेट कौन सी होती है, गैसियस स्टेट होती है वाटर वेपर, ठीक है, गैस की फॉर्म में जो होती है water vapour. Gas spread in all the available space, और जो गैस होती है वो जितना उसे स्पेस अवेलेबल कराया जाता है वो पूरे स्पेस में फैल जाती है। बॉइलिंग वाटर में से जो वाटर वेपर निकलती है, कुकिंग फूड जब हम खाना बनाते हैं तो वो वेपर निकलती है, तो वो वेपर क्या होती है, जितना भी एटमॉस्फेयर होता है सब में फैल जाती है, स्प्रेड हो जाती है। यूजेस क्या हैं वाटर के, भाई सबको पीने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, ठीक है। We can survive without food but for a days but not without water. हम कुछ दिन खाने के बिना तो रह सकते हैं बट पानी के बिना नहीं रह सकते हैं, ठीक है। प्लांट जो हैं उन्हें भी वाटर की ज़रूरत होती है अपना फूड बनाने के लिए। भाई अगर प्लांट्स को पानी ना दिया जाए तो वो क्या हो जाएंगे, कुछ दिन बाद मुरझा जाएंगे, मर जाएंगे। एनिमल्स जो हैं जैसे फिश है, वेल्स है, क्रैब्स हैं, ठीक है, और कुछ एक्वेटिक एनिमल्स हैं, उनको क्या होता है पानी में रहना होता है, तो उनको रहने के लिए भी पानी की ज़रूरत होती है, ठीक है। और हमारे कुछ डेली यूजेज वर्क होते हैं, बाथिंग, कीपिंग अवर सेल्फ, अपने आप को साफ़ रखने के लिए, बाथिंग के लिए, नहाने के लिए हम एयर सॉरी वाटर का यूज़ करते हैं, अपने हाउस को क्लीन करने के लिए, कार, क्लोथ्स, ठीक है, अपने खेतों में ग्रोइंग क्रॉप्स, क्रॉप्स को, फसलों को उगाने के लिए किसान क्या करते हैं, अपने खेतों में पानी लगाते हैं। कुकिंग के लिए और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी पानी की ज़रूरत होती है। और मोस्टली फैक्ट्रीज़ में जो वर्क होता है उनमें भी वाटर की ज़रूरत होती है, ठीक है। नेक्स्ट है सेविंग वाटर। अब हमें क्या करना है, वाटर को सेव कैसे करना है, बचाना कैसे है, ठीक है।
We should use water carefully हमें वाटर को बहुत ही ज़्यादा केयरफुली यूज़ करना है, ठीक है? The earth has limited potable water हमारी अर्थ पे बहुत लिमिटेड वाटर है आ, लेकिन क्या है वो वाटर पोर्टेबल वाटर जो होता है is a water which is safe to drink जो हम अपने पीने के लिए अपनी ज़रूरतों के लिए क्या कर रहे हैं सेव कर रहे हैं ठीक है? जैसे the water from river lakes wells has to be clean to remove the harmful impurities to make it potable जो हम नदियाँ या कहते हैं हमारे आसपास के वेल्स हैं लेक्स हैं उनको गंदा कर रहे हैं उनको हमें गंदा नहीं करना है उनसे हमें क्या करना है हार्मफुल इम्प्योरिटीज़ जो हैं जो उसमें हम गंदगी मिला रहे हैं उसको गंदा ना करके हमें उसको साफ़ रखने के लिए साफ़ रखने की हमें उसे हमेशा कोशिश करनी है, ठीक है? और जो ओशियंस का वाटर है, जो सीज़ का वाटर है, वो पीने के लिए यूज़ नहीं किया जाता, लेकिन उसमें बहुत सा सॉल्ट भी होता है और मिनरल्स भी होते हैं तो हमें उसको भी ख़राब नहीं करना है, उसको भी हमें साफ़ रखना है, क्लीन रखना है, ठीक है? अब हम वाटर कैसे सेव रख सकते हैं? सबसे पहला है we should not keep the tap running while brushing our teeth जब भी हम यूज़ कर रहे हैं वाटर तो ये तो हमेशा हमें अपनी टैप जो है वो खुली नहीं रखनी, जितना पानी हमें चाहिए उतना हमें ज़रूरत का निकाल लिया, उसके बाद हम अपनी जो कहते हैं टैप है वो बंद कर दें। जैसे कि हम ब्रश कर रहे हैं अपने टीथ पे तो ऐसा नहीं कि जिस, जितने टाइम हम ब्रश कर रहे हैं जो हमारी टैप है वो ओपन ही रहे, ठीक है। We should use water in a bucket while bathing और वॉशिंग क्लॉथ। अगर हम कपड़े धो रहे हैं, नहा रहे हैं, तो ऐसा नहीं है हमेशा जो टैप है वो चलती रहे, जितना हमें पानी यूज़ करना है वो हमें एक बकेट में अपने पास रखना है, ठीक है। If we were using shower while bathing we should take short shower. अगर हम शावर यूज़ कर रहे हैं नहाते समय तो क्या करना है, हमें कम पानी ही यूज़ करना है। जो हॉज पाइप्स होते हैं we should not use a hose pipes while cleaning bicycle, car और टू व्हीलर्स। जब भी हम अपने व्हीकल्स को साफ़ करते हैं तो हमें जो पाइप्स हैं उनका यूज़ नहीं करना चाहिए। बकेट में आपको जितना पानी ज़रूरत का है उतना लेके यूज़ करना चाहिए, ठीक है। और अगर we should repair all leakage taps. अगर आपके घर में कोई ऐसी टैप है जो लीक कर रही है, इसमें से पानी टपक रहा है, तो आपको उसे क्या करना है, रिपेयर करवाना है, ठीक है। We can use the water in which fruits and vegetables have been washed to water plants. Next फिर saving rain water. Rain water को भी हमें क्या करना है, सेव करना है। जो भी बारिश होती है उसका पानी हम क्या कर लेते हैं, कहीं सेव कर लेते हैं, जैसे छत पे पानी गिर रहा है या कहीं भी आपको उसको क्या कर लेना है, यूज़ करना। This water can be store into a underground tank, और इसको अंडरग्राउंड टैंक में भी हम यूज़ कर सकते हैं या उसको रिस्टोर करके रख सकते हैं।